Hello everyone, welcome back to your own channel market analysis. दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं nifty, bank nifty के क्या क्या लेवल्स रहने वाले हैं कल के दिन एंड कौन कौन से स्टॉक्स मैंने जो आपको दिए थे उनमें क्या क्या मूवमेंट हमें देखने को मिली एंड लास्ट वीक में हमने कौन कौन से स्टॉक्स दिए थे उनमें क्या कुछ रिटर्न्स हमारा बना है वो पूरी एनालिसिस करेंगे और कल के दिन आने वाले ट्रेडिंग सेशन में कौन कौन से स्टॉक्स में जो है अच्छी मूवमेंट हमें दिखाई दे सकती है उन सभी पे हम स्टडी करने वाले हैं। तो बने रहिएगा इस वीडियो पे एंड तक। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं nifty फिफ्टी की। nifty फिफ्टी ओपन होती है यहाँ पे, ठीक है, नीचे जाके सस्टेन होके ऊपर की तरफ निकलती है एंड यहाँ पे जो है अपने हायर लेवल पे ये सस्टेन नहीं हो पाती है, उसके बाद प्राइस एक्शन बना के ये अपने आप को नीचे ले आती है। अपने डे लो के आसपास जो है इसने अपनी क्लोजिंग दी है। अब दोस्तों हमें इसका ध्यान रखना है, अगर ये वाले लेवल्स इंपॉर्टेंट है ट्वेंटी थाउजेंड वन हंड्रेड, अगर ये वाले लेवल ब्रीच करते हैं तो दोस्तों फिर हमें देखने को मिल सकते हैं ट्वेंटी थाउजेंड के लेवल। इस पर आप नज़र बनाए रख सकते हैं। अगर nifty कहीं गैप डाउन ओपन होती है और उसके बाद प्राइस एक्शन बना के नीचे की तरफ निकलती है तो हम यहाँ पे जो है एक पीई साइड में पोजीशन बना सकते हैं। अगर कहीं पे गैप अप ओपन होती है तो यहाँ पे हमने प्राइस एक्शन देखना पड़ेगा, क्या प्राइस एक्शन बना रहा है। अगर ऊपर की साइड बना रहा है अपने स्विंग हाई को, कल का जो स्विंग हाई था उसको अगर क्रॉस कर रही है तो हम जो है इसमें जो है कॉल बाई कर सकते हैं। तो इस पर आपने नज़र बनाए रखनी है। उसके बाद बात कर लेते हैं दोस्तों हम nifty बैंक के बारे में। ये शुरुआत इसकी यहाँ पे होती है, उसके बाद कंसोलिडेशन स्टार्ट हो जाता है मॉर्निंग में ही, ठीक है, और ग्यारह बजे के बाद एक मूवमेंट देखने को मिलता है। मैंने इस वाली कैंडल पे आपको बताया था कि इस पे जो नज़र बनाए रख सकते हैं आप, और उसके बाद एक अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिला। छियालीस हज़ार एक सौ साठ से करीब करीब आपका दो सौ पचास तक आपको मूवमेंट मिला है, जो कि एक बहुत ही अच्छा मूवमेंट है दोस्तों। इसमें मैंने एक अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया था। उसके बाद मैंने कोई एंट्री नहीं ली इसमें। हाँ, शाम को जाते समय जब मैंने इसको देखा प्राइस को, तो ये अपने इंपॉर्टेंट लेवल को ब्रीच कर रहा था, तो मैंने यहाँ पे एक एंट्री जरूर ली थी और उसको मैं जो है कैरी फॉरवर्ड मैंने कर दिया है पीई की साइड में। अब कल देखते हैं, अगर bank nifty कहीं पे गैप डाउन ओपन होती है तो अच्छा खासा प्रॉफिट मुझे मिल सकता है मे बी। अगर यहीं कहीं पे ओपन होती है फिर सस्टेन करके नीचे जाती है तो मैं यहाँ तक जो है अपना टारगेट को होल्ड रखूँगा और मेरा जो एसएल होगा दोस्तों वो यहाँ कहीं पे होगा। अगर ये गैप अप ओपन हो जाती है तो प्राइस एक्शन देखने के बाद ही मैं उसको जो है स्क्वायर अप करने वाला हूँ। एंड फ्रेश एंट्री किस तरीके से बनानी है दोस्तों, मान के चलो यहीं पे कहीं ओपन हो जाती है, उसके बाद जो प्राइस एक्शन बना के नीचे की तरफ निकलती है तो हम यहाँ पे जो है एंट्री ले सकते हैं। एंड थोड़ी गैप अप ओपन होती है यहीं कहीं पे और ऊपर की तरफ इस वाले लेवल को सस्टेन करती है तो हम जो है ऊपर की तरफ इसमें एंट्री ले सकते हैं। एंड दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं ऐसे कुछ स्टॉक्स जो हमने पिछले वीक में दिए थे और उनमें कितना अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिला है वो आज डिस्कस कर लेते हैं। ये देखिए इंडियन ओवरसीज़ बैंक मैंने इस वाले लेवल पे आपको दिया था, ठीक है। उसके बाद कितना अच्छा मूवमेंट आपको देखने को मिला है, थर्टी थ्री परसेंट का आपको जो है मूवमेंट इसमें मिल चुका है। अगर आप इसमें बैठे हुए हैं तो आप टाइमली प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। एंड दोस्तों नेक्स्ट stock मैंने दिया था जो bank of India, PSU banks में बहुत अच्छी तेज़ी देखने को मिल रही है आजकल। इसमें भी हमें जो है तेरह परसेंट का एक अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिला है। I hope आपने इसका गेनफुली एंजॉय किया होगा। नेक्स्ट stock मैंने दिया था दोस्तों केनरा बैंक। केनरा बैंक में आप देख पा रहे हैं करीब करीब दस परसेंट का मूवमेंट हमें देखने को मिला है और अभी भी इसमें जो टारगेट थोड़े बड़े हैं, बट आपने अगर स्विंग के लिए लिया हुआ है तो आप टेन से ट्वेल्व परसेंट में आप जो है प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। नेक्स्ट stock दोस्तों मैंने दिया था बैंक ऑफ बड़ौदा। इसमें अभी जो मूवमेंट स्टार्ट ही हुआ है, सिर्फ पाँच परसेंट के आसपास का मूवमेंट हमें देखने को मिला है। अगर ओवरऑल मार्केट बुलिश रहती है तो दोस्तों ये स्टॉक्स जो है कंटिन्यू रह सकते हैं। एंड दोस्तों ये मैंने दिया था आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ, इसमें जो है सात परसेंट का अभी तक हमें रिटर्न बना के दे चुका है ये। एक stock दोस्तों मैंने ये दिया था मैक्स वेंचर, इसमें अभी मूवमेंट देखने को मिली नहीं है, बट ये वाली जो लेवल है काफ़ी दिन से इसको होल्ड किए हुए हैं। जैसे ही यहाँ पे ब्रेक करेगा अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है, इस पर आप नज़र बनाए रख सकते हैं। एंड दोस्तों मैंने एक stock आपको दिया था F S L first source solutions, इसमें मैंने इस वाले लेवल पे आपको दिया था और इसमें जो ट्वेंटी थ्री परसेंट के जो मैंने टारगेट बताए थे आपको, और ये करीब फिफ्टी परसेंट मतलब पंद्रह परसेंट के आसपास जो है आपका टारगेट अचीव कर चुका है। सॉरी फिफ्टीन नहीं सेवनटीन, ये देखिए मैंने ऑलरेडी ड्रॉ कर रखा है, सेवनटीन परसेंट का जो है प्रॉफिट ये दे चुका है। नेक्स्ट stock दोस्तों मैं पिछले वीक से ही देता आ रहा हूँ आपको एल्कारो कैरियर। इस वाली लेवल पे मैंने फर्स्ट टाइम दिया था, अपने प्रीमियम मेंबर्स को भी दिया था, उसे नेक्स्ट डे आप लोगों को भी मैंने सबको दे दिया था। अब इसमें आप देखिए सिर्फ सेवन टू एट डेज में, ठीक है, आपको थर्टी वन परसेंट का रिटर्न बना के दिया है stock ने, और अपर सर्किट लगा हुआ है आज भी। तो दोस्तों आपको ना इतने अच्छे स्टॉक्स प्रोवाइड करता हूँ मैं, इतनी अच्छी एनालिसिस करके बताता हूँ, और आप ना लाइक करके नहीं जाते बिल्कुल भी यार, लाइक करने में कंजूसी नहीं होनी चाहिए बिल्कुल भी। दोस्तों ये stock मैंने दिया था, एक वीडियो मैंने डाली थी करीब एक महीने पहले शायद। अब आप इसमें देखिए इस वाले लेवल पे मैंने आपको दिया था ये stock, अभी तक फोर्टी नाइन परसेंट का रिटर्न ये जो है बना चुका है। I hope आपने इसका गेनफुली एंजॉय किया होगा। अगर किसी ने भी लिया हुआ है तो यहाँ पे अपनी जो पोजीशन है धीरे धीरे आप काटते रहिएगा, प्रॉफिट बुक करना ज़रूरी है दोस्तों टाइम पे। नेक्स्ट stock दोस्तों मैंने दिया था यूको बैंक, ये भी मैंने आपको करीब एक महीने पहले दिया था, आप वीडियो देख सकते हैं इसमें प्रीवियस वीडियो कोई भी जाके मैंने बनाई हुई है। इस वाले लेवल पे मैंने आपको दिया था, ठीक है। उसके बाद देखिए मैंने जो आपको टारगेट दिया था सेवेंटी सेवन परसेंट का, और अभी इसमें जो है करीब एट्टी टू नाइन्टी परसेंट जो है टारगेट आपके हिट हो चुके हैं। बहुत ही अच्छा रिटर्न इसने बना के दिया है।
दोस्तों क्या है ना, आप intraday के पीछे पड़े हुए हो, आप intraday में डेली कुछ ना कुछ चुलबुली करते रहते हो, उसमें कभी लॉस कभी प्रॉफिट, कभी लॉस कभी प्रॉफिट, है ना, यही होता है। ले दे के साल दो साल तीन साल यूं ही बर्बाद कर दोगे, कुछ नहीं रखा। swing trading करके देखो, अगर आपके पास कैपिटल छोटी भी है ना, दस हज़ार रुपये भी है, आप दस हज़ार रुपये लगाओ यार, फिर देखो कितना अच्छा मूवमेंट आता है। यार आपको पता है सत्तर परसेंट का जो रिटर्न इसने बना के दिया है, ये जो रिटर्न है ये आपको बैंक कितने दिन में बना के देगा पता है? कम से कम आपकी सात साल लग जाएंगी, सेवन ईयर्स, और आपको करीब एक महीने में इसने जो है रिटर्न बना के दे दिया है। ऐसा नहीं है swing trading में पैसा सबसे ज़्यादा बनता है। Intraday में क्या होता है, कभी लॉस हो जाता है कभी प्रॉफिट हो जाता है। अगर कोई बड़ा प्लेयर है और उसको अच्छी तरीके से प्राइस एक्शन की नॉलेज है तो वो ही कामयाब हो पाता है intraday में, वरना ओवरऑल जो बिगनर्स है, जितने भी ट्रेडर्स है, वो लॉस में ही जाते हैं intraday में हमेशा। तो intraday का चक्कर छोड़ो, आप swing trading किया करो अगर आपने प्रॉफिटेबल रहना है। हाँ, जब आपको काफ़ी एक्सपीरियंस हो जाए, तीन से चार साल पाँच साल आप बिता दो मार्केट में, उसके बाद intraday करो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं intraday करता हूँ खुद, बट अपने आप को टाइम दो, सीखो। नेक्स्ट stock दोस्तों मैंने दिया था आपको टोक्यो प्लास्ट, ये शायद मैंने लास्ट वीक में ही दिया था। इसमें अभी जो मूवमेंट है वो करीब तीन से चार परसेंट का ही अभी आया है, और अभी जो है इसमें एक अच्छा मूवमेंट जो है पेंडिंग है, आप इस पे जो है नज़र बनाए रख सकते हैं। अपना एसएल जो है इसका ये रहने वाला है। ना दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कल के लिए कौन कौन से स्टॉक्स हम देख सकते हैं। मतलब कल के लिए ये नहीं कि वो कल ही भाग जाएगा, ऐसा नहीं है दोस्तों। हो सकता है आने वाले एक दो वीक्स में ही अच्छा मूवमेंट हमें देखने को मिले इन स्टॉक्स में, तो इन पे आप नज़र बनाए रख सकते हैं। सबसे पहला है Nippon battery, Indo national limited भी बोलते हैं इसको। अब यहाँ पे ना इसने एक ब्रेकआउट दिया था, बहुत ही सॉलिड ब्रेकआउट, उसके बाद रिट्रेसमेंट कर चुका है। अब दोबारा से इसमें मूवमेंट आना शुरू हो चुका है। यहाँ पे एक हैमर कैंडल बनाई हुई है, ये देखिए ये हैमर कैंडल है, ठीक है। उसके सेकंड कैंडल के बाद हम जो है एंट्री ले सकते हैं। ये हैमर के ऊपर मैंने वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है, आप देख सकते हैं, जाके देखते तो है नहीं आप, समझना तो आपको है नहीं। और उसके बाद एक अच्छा मूवमेंट हमें फिर से देखने को मिल सकता है, तो इस पर आप नज़र बनाए रख सकते हैं। अगर आपने किसी भी स्टॉक्स को बाय या सेल करना है तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ज़रूर लें। एंड नेक्स्ट stock है दोस्तों मेट्रोपोलिस हेल्थ केयर। ये एक हॉस्पिटल है, इसका जो शेयर है वो कभी ट्रेड करता था दोस्तों थर्टी फाइव हंड्रेड के आसपास, और अभी ये आपको बहुत ही कम वैल्यूएशन में मिल रहा है, जो कि आपको ऑलमोस्ट फिफ्टीन हंड्रेड में आपको ये मिल रहा है, ठीक है। अभी आप देख पा रहे हैं इसमें गिरावट जारी थी, ठीक है। यहाँ पे इसने अपने आप को सस्टेन किया, हायर हाई बनाया, उसके बाद इसने एक लोअर हाई बनाया, और फिर से ये जो है अपने इस लेवल को जो है ब्रेक करने के लिए रेडी है। कभी भी ये यहाँ से जो है ब्रेक कर सकता है और हमें एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो इस पर आप जो है नज़र बनाए रख सकते हैं। एंड नेक्स्ट stock है दोस्तों यूटीआई एसेट्स मैनेजमेंट। इस stock में आप देखिए कितना अच्छा प्राइस एक्शन बना हुआ है। आप सीखने की कोशिश करो, बहुत ज़रूरी है दोस्तों सीखना, बिना सीखे कुछ नहीं होता। आप इसमें देखिए जो इसने हाई लगाया है बारह सौ पचास के आसपास का, उसके बाद कंटिन्यू इसमें जो है गिरावट देखने को मिली है, लोअर लो आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। अब यहाँ से क्या होता है, इसने अपने आप को होल्ड करा इस वाली लेवल पे, ओके, जो कि यहाँ पे पहले से सपोर्ट था, अपने इस सपोर्ट पे ये अपने आप को होल्ड करता है और यहाँ से बाहर फिर से एक्टिव हो जाते हैं, ऊपर लेके जाते हैं, बट अपना जो स्विंग हाई है वहाँ तक इसको लेके फिर से इसमें जो है सेलर एक्टिवेट हो जाते हैं, बट सेलर अपने स्विंग लो तक नहीं ले पाते। सबसे बड़ी बात ये है सीखने लायक, सेलर इसको पुश तो करते हैं बट अपने स्विंग लो तक नहीं लेके आ पाते, फिर से जो है बायर एक्टिव हो जाते हैं। अब हमने इस पर क्या देखना है, अब हमने यहाँ पे दोस्तों ये देखना है, अगर ये प्राइस यहाँ पे सस्टेन होके इस वाले प्राइस को एक बार निकाल दे 861। देखो अगर किसी ने वैल्यू बाइंग करनी है तो आप यहाँ पे कर सकते हो, बट आपने कोई ब्रेकआउट stock चाहिए और जल्दी मोमेंटम चाहिए तो आप यहाँ का वेट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे वैल्यू बाइंग है, यहाँ पे आपको सस्ता मिल रहा है, ठीक है। आप यहाँ पे बाइंग करेंगे तो ऑलमोस्ट यहाँ पे जो जाना ही जाना है, इसको कभी ना कभी जाएगा। बट आपको फास्ट एंड क्विकली मोमेंटम चाहिए तो आप इस वाली पोजीशन का वेट कर सकते हैं। जैसे ही ये ब्रेक करे, रिट्रेसमेंट करे, एक अच्छा मूवमेंट आपको देखने को मिल सकता है। ये वाला हो सकता है एंड ये वाला हो सकता है टारगेट, ठीक है। इस तरीके से आपने भी ना स्टडी करनी होती है हर चार्ट पे कि क्या मूवमेंट बन रहा है, किस तरीके से हमें क्या चीज़ें सीखने को मिल रही हैं। बहुत ज़रूरी है दोस्तों लर्निंग करनी। मैं आपके लिए इतनी कड़ी मेहनत करता हूँ, अब पता है आप रात को दस बज रहे हैं और मुझे कम से कम आधा घंटा हो गया मैं आपके लिए जो स्टॉक्स स्टडी कर रहा था। पहले मैं खुद स्टडी करता हूँ कौन-कौन से स्टॉक्स में मूवमेंट आ सकता है, उनकी लिस्ट बनाता हूँ और उनको आपके सामने लेके आता हूँ, ठीक है। उसके बाद मेरे बाकी काम पेंडिंग होते हैं वो मैं करता हूँ। राइट now दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें and share this video all to your friends. Thank you so much, thanks for watching.